Learn to trade series के नौवे वीडियो में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं Vivek Bajaj और मैं मार्केट में काफ़ी टाइम से हूं। दोस्तों trading सीखने का जुनून और पैशन मैं काफ़ी लोगों में देख रहा हूं, स्पेशली यंगस्टर्स में, और इसी जुनून को देखते हुए मैंने ये सीरीज़ चालू की। आठ वीडियो रिकॉर्ड हो चुके हैं और बेसिक कॉन्सेप्ट्स बता रहा हूँ और एक फाउंडेशन बिल्ड कर रहा हूँ। आशा कर रहा हूँ कि आप लोगों ने वो बाकी आठ वीडियोस देखे होंगे, और अगर नहीं देखे तो वो वीडियोस पहले देखिए, उसके बाद ये नौवां वीडियो, नाइन्थ वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आज, ये देखिएगा। बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज़ है, बड़ा मज़ा आ रहा है और इस सीरीज़ में मेरे साथ जुड़ी हुई है Annapurna.
Hello sir, I am good.
Hello, how are you?
आप कैसे हैं?
और मस्त मस्त एकदम। सो अन्नपूर्णा, <clears throat> आठ वीडियो में बहुत कुछ बता दिया, हम्म, मेहनत बहुत कर रहा हूँ तुम्हारे पर।
हम्म, राइट sir.
तो लास्ट में मेरे को चाहिए कि आप फाइनली मुझे एक trading कॉल देंगे कि sir based on your teaching, learning etcetera, ये स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, ये स्टॉक पे आप काम कर लीजिए।
Hmm hmm hmm
कब आएगा वो समय?
So hopefully soon sir.
हम्म,
So जैसे लास्ट वीडियो में आपने सेक्टर रोटेशन मुझे बताया, तो अब धीरे धीरे वॉच लिस्ट भरा हो रहा है sir.
हम्म, हम्म,
So I am spending more time on it sir.
hmm, very good. hmm,
But जैसे पिछले वीडियो में uh, हमने commodities के बारे में थोड़ा बहुत डिस्कशन किया था, एंड रिसेंटली मैं एक फ्रेंड से बात कर रही थी तो he also started into commodities, so it got me interested.
हम्म, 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 hmm,
So I thought अगर आप उसको थोड़ा एलैबोरेट और कर सको तो।
hmm, हम्म। सो commodities तो इंडिया में हमेशा हम लोग को बहुत इंटरेस्ट रहा है, बिकॉज गोल्ड हमारे लाइफ के बहुत करीब है ना। तो जब commodities की बात आती है तो इमीडिएटली दिमाग में एक ही commodity आता है, गोल्ड। हाँ, और गोल्ड ट्रेड करना एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग है। मैं आपको बताता हूँ, मैंने अपना जब एमबीए के बाद का करियर चालू किया था तो मैं commodity एनालिस्ट था।
Okay.
And I would say that I believe I am a good trader because मैंने अपना करियर commodities में चालू किया।
ओके।
एमबीए के पहले मैं ऑप्शंस में ट्रेड करता था, पैसे बनते थे बिकॉज मार्केट उस समय इनएफिशिएंट था, तो मेरा बहुत ज़्यादा उसके अंदर में कंट्रीब्यूशन नहीं था, मार्केट का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा था।
हम्म हम्म
बट जब मैंने commodities चालू की तब मुझे लगा कि एक्चुअल में trading क्या होता है वो मुझे समझ में आया। तो मैं आपको एक्चुअली सिखाना चाह रहा था commodities because as a youngster अगर आप सीरियस trading का करियर बनाना चाहते हैं तो it is not a bad idea to start with commodities, because वो बहुत अच्छे से आपको पूरा trading का गेम सिखा देता है।
ओके।
देखिए, आपने इकोनॉमिक्स पढ़ाई की होगी स्कूल में, कॉलेज में, और वहाँ पर आपने लॉ ऑफ डिमांड स्टडी किया होगा कि जब डिमांड ज़्यादा होता है तो प्राइस ऊपर जाती है, अगर सप्लाई कांस्टेंट है, and vice versa.
हम्म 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 हम्म
Law of demand का सबसे अच्छा एप्लीकेशन आप देखोगे तो commodities में होता है और करेंसी में होता है, राइट।
ओके।
इक्विटी में कई बार डिस्टॉर्टेड हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि वहां पर एक इनसाइडर भी है।
जो शायद पहले एक्ट कर जाएगा और आपको पता भी नहीं लगेगा, राइट?
हम्म हम्म
बट commodity करेंसी के अंदर में टिपिकली इंसाइडर नहीं हो सकता है because these are widely held instruments, right?
okay
उस पर चलेंगे।
हम्म
<clears throat> पहले एक छोटा सा चर्चा करते हैं कमोडिटीज पे, क्या है commodities, what is commodity according to you?
So जैसे अपने लास्ट वीडियो में आपने दिखाया था, it includes all the metal like copper, zinc and gold.
Hmm hmm
So अगर आप थोड़ा और उसको समझा सको तो।
hmm So commodities in a very uh, local language or uh, English language is basically anything you get from Mother Nature and which has some utility value.
Okay.
जैसे पत्थर है, उसका कोई यूटिलिटी वैल्यू है?
हम्म
नहीं है, तो वो commodity नहीं है।
Okay.
From financial market perspective, English language में उसको भी commodity हम लोग बोल देंगे, बट उसका कोई यूटिलिटी वैल्यू हमारे लिए नहीं है तो हम उसको, लेकिन डायमंड है वो भी तो पत्थर है, उसका यूटिलिटी वैल्यू है, राइट?
hmm हम्म हम्म राइट।
या गोल्ड मेटल है, उसका यूटिलिटी वैल्यू है, है।
हम्म
कॉपर मेटल है, उसका utility value. So anything we get from mother nature which has some utility value is a commodity.
Okay.
Okay, utility could be for direct consumption और इनडायरेक्ट कंजम्पशन।
हम्म
डायरेक्ट कंजम्पशन मतलब कोई भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है जो निकलता है और हम शायद खा लेते हैं डायरेक्टली, वो commodity. इनडायरेक्ट हो गया कि जैसे कॉपर है, मेटल है, इनडायरेक्ट है, आप कॉपर को डायरेक्टली यूज नहीं करते हैं, बट कॉपर वायर्स बनाने में, इलेक्ट्रॉनिक वायर बनाने में उसको यूज करते हैं, तो उसका इनडायरेक्ट यूटिलिटी है, राइट?
हम्म ओके। हम्म
<clears throat> सा, क्या सारे कमोडिटीज ट्रेड होते हैं मार्केट में और क्यों होते हैं ट्रेड मार्केट में, ये जानना जरूरी है।
हम्म
मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि एक फार्मर है और एक मिल ओनर है।
हम्म
फार्मर का डर है कि वो जो प्रोड्यूस कर रहा है उसका दाम फ्यूचर में घट जाएगा, तो वो उस प्राइस को लॉक करना चाहता है। मिल ओनर का डर है कि जो रॉ मटेरियल उसको चाहिए, जो कि फार्मर ही बना रहा है, उसका दाम बढ़ जाएगा, तो उसका प्रॉफिट मार्जिन में उसका इंपैक्ट आ जाएगा, राइट?
हम्म हम्म राइट। हम्म
तो दोनों सेम अंडरलाइन की बात कर रहे हैं, लेकिन दोनों का रिस्क ऑपोजिट है।
हम्म
उसको ये रिस्क है कि दाम घट जाएगा और इसको ये रिस्क है कि दाम बढ़ जाएगा, तो दोनों अल्टीमेटली मिल लेते एक दिन और बोलते हैं कि चलो एक प्राइस पे अपने कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं।
हम्म हम्म राइट।
इसको कहते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, राइट?
हम्म राइट।
कि 18 मार्च को तुम मेरे को वीट डिलीवर कर देना, उसके अगेंस्ट मैं तुमको इस प्राइस पे पैसा दे दूंगा। ये हो गया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट।
हम्म हम्म
एक्सचेंजेस जब बने, कमोडिटी एक्सचेंजेस, उनका रोल था कि इन चीजों को स्टैंडर्डाइज कैसे किया जाए।
ओके।
तो 18 मार्च हो सकता है आपके लिए हो, किसी के लिए 19 मार्च हो, किसी के लिए 20 मार्च हो। तो एक्सचेंजेस ने कहा कि चलो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्च करते हैं जिसमें एक फिक्स्ड डेट है एक्सपायरी का और जो भी trading होगा उसमें उसी दिन के आधार पे होगा।
हम्म हम्म ओके।
तो मंथली एक्सपायरी, क्वार्टरली एक्सपायरी के कॉन्ट्रैक्ट्स बनने लग गए। तो फॉरवर्ड और फ्यूचर में क्या डिफरेंस है?
हम्म
Forward is flexible contracts, Future is standardise contract.
Okay.
ठीक है, तो जब हम commodity डेरिवेटिव की बात करते हैं तो हम फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स की बात कर रहे हैं।
Okay.
ठीक है, इंडिया में commodity डेरिवेटिव एक्सचेंज जो बड़ा एक्सचेंज है वो है mcx, जिसमें largely non agri commodities trade करते हैं।
Hmm. Hmm. Right. Okay.
और अगर आप एग्री commodities की बात करेंगे तो एक्सचेंज है NCDEX।
Okay.
ओके, हम लोग आज के डिस्कशन में नॉन एग्री पे फोकस करते हैं बिकॉज एग्री के डायनेमिक्स बहुत अलग है और नॉन एग्री के डायनेमिक्स बहुत अलग है, तो हम लोग नॉन एग्री पे फोकस करते हैं।
Hmm. Okay.
So let's go to MCX website. कभी भी आप किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के बारे में समझना चाहते हैं ना, सबसे पहले एक्सचेंज का वेबसाइट जाना जरूरी
Hmm.
है। <clears throat> अब देखिए mcx की वेबसाइट पे जब हम जा रहे हैं तो इसके अंदर में बहुत कुछ नजर आ रहा है। हो सकता है कि आपको देख के एक बार लगे कि बाप रे बाप ये क्या है। <laughs> आ, आप एक काम कीजिए, मार्केट डेटा में जाइए, मार्केट वॉच में जाइए।
Right. Hmm.
ठीक है, लेट्स सी क्या आ रहा है इसके अंदर में। हम्म, तो यहाँ पर आपको कुछ नजर आ रहा है कि टॉप 20 कॉन्ट्रैक्ट्स, जिसमें गोल्ड एक कॉन्ट्रैक्ट है 5 अप्रैल का, निकल है 31 मार्च का, कॉपर है 31 मार्च का, सिल्वर है 5 मई का।
Hmm. Okay. Hmm.
इसको देख के क्या समझ में आ रहा है आपको?
कि उस दिन एक्सपायर हो रहे हैं contract, right.
Very good. Gold contract 5 अप्रैल को एक्सपायर हो रहा है, उसका ओपन ये था, लो ये है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस ये, हाई ये है।
Hmm.
तो आज के रेट में अभी जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट एक 186 रुपीस नीचे हुआ है। Change in percentage terms is 0.41% means yesterday's close से आज के डेट में इसका चेंज है 0.41%।
Okay.
तो ये तो हो गया gold futures contract, nickel futures contract, copper futures contract expiring on these dates.
Hmm. So it's just like a trading terminal जो आपने वो देखे।
This is a market watch screen in exchange website.
Okay.
यही आप कॉन्ट्रैक्ट्स को अपने trading टर्मिनल पे भी ला सकते हैं। तो जितने भी ब्रोकर हैं इंडिया में, वो सब सारे एक्सचेंजेस के कॉन्ट्रैक्ट का एक्सेस आपको देते हैं।
Hmm.
तो अगर आपने अकाउंट कहीं खोल रखा है, आई थिंक आपने आईसीआईसीआई में अकाउंट खोल रखा है, तो उनका commodities डिवीजन भी होगा।
Yes sir.
तो अगर आप उसी टर्मिनल पे देखोगे तो वहाँ आपको mcx नजर आ जाएगा ड्रॉप डाउन में।
Okay.
जब आप ड्रॉप डाउन करोगे तो आपको गोल्ड कॉन्ट्रैक्ट, सिल्वर कॉन्ट्रैक्ट नजर आ जाएंगे और ये एक्सपायरी कॉन्ट्रैक्ट्स नजर आ जाएंगे।
Okay.
तो आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप commodities में ट्रेड करते हैं तो आप डेरिवेटिव्स में ही ट्रेड करते हैं, आप कैश मार्केट में ट्रेड नहीं करते हैं। इक्विटी में कैश मार्केट होता है, हमने देखा है इक्विटी में कैश मार्केट मतलब आज मेरे को डिलीवरी लेना है तो मैं ले रहा हूं आज के लिए, आएगा दो दिन बाद, टी प्लस टू सेटलमेंट है, लेकिन आज मैं डिलीवर ले सकता हूं।
Hmm. Right. Hmm.
commodity में डिलीवरी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से।
Hmm. Right.
ऐसे डिलीवरी होती है बट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से कॉन्सेप्ट नहीं है। आपको अगर ट्रेड करना है commodity में तो आप डेरिवेटिव्स में ही ट्रेड करेंगे।
Okay.
बाय द वे, All these contracts are deliverable contracts. That that means अगर इस दिन आपका पोजीशन खड़ा रह गया तो आपको डिलीवरी लेना पड़ सकता है या डिलीवरी देना पड़ सकता है।
हम्म ओके राइट
ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप इस दिन तक वेट नहीं करोगे।
हम्म
अगर ये एक्सपायर 5 अप्रैल को होने वाला है और इसका डिलीवरी जो है वो पहला तारीख से चालू होता है, तो हर कॉन्ट्रैक्ट का अलग-अलग स्पेसिफिकेशन है।
हम्म
वो आपको कैसा पता लगेगा, आप जब यहाँ एनएसई इस mcx के साइट पे प्रोडक्ट्स में जाओगे तो देखो यहाँ सारे प्रोडक्ट्स के बारे में लिखा हुआ है।
हम्म Okay
Gold, gold mini, gold guinea, gold petal, silver, silver mini, silver micro, base metal, aluminium, copper, lead. कोई भी एक कॉन्ट्रैक्ट को अगर आप पकड़ो एक बार, सिर्फ फॉर एग्जांपल गोल्ड ही पकड़ते हैं for the ease of our understanding, तो यहाँ देखो इसके कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन आपको मिल जाएंगे।
हम्म हम्म
गोल्ड के अंदर में by the way options contract भी है, बट अभी अपने डिस्कशन के लिए अपने फ्यूचर्स पे फोकस करते हैं।
ओके
तो गोल्ड फरवरी कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन यहां मिलेगा, जून का कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन यहां मिलेगा। तो आप पहली बार गोल्ड के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ इन्होंने अच्छा टेक्स्ट भी दे रखा है, तो आप थोड़ा बहुत पढ़ भी सकते हैं इसके बारे में। और फिर वो कॉन्ट्रैक्ट क्या बोल रहा है, अगर आप उसको क्लिक करेंगे तो ये कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन आ जाएगा।
ओके
जब भी आप किसी भी तरह का ट्रेड करने का सोच रहे हैं, आप जिस चीज में ट्रेड कर रहे हैं उसके बारे में जानना जरूरी है, राइट।
हम्म
एक होता है गोल्ड का मुझे एज एन इंस्ट्रूमेंट उसके फंडामेंटल्स और टेक्निकल जानने हैं।
हम्म
एक है जो इंस्ट्रूमेंट है which is the gold futures contract, उसके बारे में भी जानना जरूरी है।
हम्म right
तो अगर आप कुछ भी ट्रेड कर रहे हो पहले एक्सचेंज के साइट पे जाके उसके बारे में जानो, नहीं तो हो सकता है इस कॉन्ट्रैक्ट में कुछ चेंजेस हो जाए और आपको पता ना लगे और उसके कारण प्राइस में इंपैक्ट आ जाए।
okay So just like an annual report of a company.
Absolutely, जैसे आप एनुअल रिपोर्ट देखते हैं किसी भी कंपनी का, वैसे ही किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को ट्रेड करने के लिए आपको उसका स्पेसिफिकेशन जानना बहुत जरूरी है।
Okay. Hmm. Okay.
ठीक है, दो अलग-अलग वर्ड मैंने यूज किया है, कॉन्ट्रैक्ट और इंस्ट्रूमेंट।
Hmm.
जैसे रिलायंस स्पॉट में ट्रेड करोगे तो वो एक इंस्ट्रूमेंट है, बट डेरिवेटिव में ट्रेड करोगे तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट है। और वो क्या कॉन्ट्रैक्ट है कि तुम्हारे मेरे बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है कि मैं इतना तारीख को इतना प्राइस पे तुमको ये गुड दे दूंगा, वही है कॉन्ट्रैक्ट।
Okay. Okay.
तो इसमें देखो क्विकली गोल्ड, गोल्ड के मंथली जो डिफाइंड है, ये कुछ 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 इंफॉर्मेशन है, मैं इस पे नहीं जाऊंगा अभी क्योंकि अपने ट्रेडिंग ओरिएंटेड बात कर रहे हैं। बट आप इसको किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड करने के पहले एक बार इसके इस डॉक्यूमेंट के थ्रू आपको जाना बहुत जरूरी है।
Okay.
Okay, let's, let's go to the core discussion कि सर इसमें मुझे अगर ट्रेड करना है तो मैं कैसे करूं, बिकॉज आपका इंटेंशन डिलीवरी लेना नहीं है, आपका इंटेंशन है कि मुझे या तो इंट्राडे ट्रेडिंग करना है या मुझे कुछ दिनों के लिए इसमें पोजीशन बनाना है।
Hmm. Okay.
ठीक है, गोल्ड का ही एग्जांपल लेते हैं, ठीक है।
सर एक question sir, trading in commodities आपने बोला बहुत डिफिकल्ट है and then the share market, but sir इसमें भी लाइक हम fundamentals and technicals is it different like and plus like if I am trading इसमें भी इन्वेस्टमेंट के तौर पे अगर मैं जा रही हूँ तो मैं फंडामेंटल्स देखूँ कि टेक्निकल्स देखूँ, like that is a grey area.
गोल्ड, हाँ बोलिए बोलिए। हम्म hmm hmm हम्म very good question. So पहला चीज वो जो स्टेटमेंट मैंने आपको बोला था कि डिफिकल्ट है, अब एक बार उसको माइंड से हटा दो, because what I was trying to say is कि uh, ये डिफिकल्ट है इसलिए ये सिखाता बहुत है।
Hmm okay ओके
तो अगर आप trading करियर चालू कर रहे हैं तो commodity can be a very good instrument to start because इसमें लर्निंग बहुत है।
okay
equity में नेक्स्ट जाओगे, अभी क्या हो रहा है, सब इक्विटी में जाना चाह रहे हैं बिकॉज इक्विटी में तेजी है, राइट।
hmm hmm
बट ये लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि आपका बेस बिल्डिंग ऑफ trading के लिए commodity is a better instrument than equity.
hmm okay okay
Okay, आप कर सकते हो इक्विटी भी। इक्विटी और commodity का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि सुबह सवा नौ से लेके साढ़े तीन तक इक्विटी है और commodity चालू होता है सुबह नौ बजे और वो चलता है रात को साढ़े ग्यारह बजे तक।
hmm ओके
क्यों, वो भी रीज़न मैं बताऊंगा कि ऐसा क्यों है कि commodity इतना क्यों चलाते हैं लोग।
hmm
तो कई लोग ऐसा करते हैं कि सुबह इक्विटी किए, शाम को थोड़ा ब्रेक लिए और फिर शाम को छः बजे के बाद में commodity trading चालू कर दिए।
ओके
जिनकी लाइफ में ज़्यादा कुछ एक्साइटमेंट नहीं है वो trading से ही एक्साइटमेंट लेते हैं पूरा टाइम trading करके। बट ऐसा नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपकी सोशल लाइफ खराब हो जाएगी। <laughs> चलिए एक डिस्कशन करते हैं कि अगर मुझे ट्रेड करना है सपोज गोल्ड में, तो मुझे क्या देख के ट्रेड करना चाहिए।
okay hmm hmm
और हर commodity का अपना डायनेमिक है। मे बी मैं ऐसा करूंगा कि आपके लिए हर commodity पे एक चर्चा करेंगे,
ओके
तो क्रूड ऑयल पे अलग चर्चा करेंगे, कॉपर पे अलग चर्चा करेंगे। उससे क्या होगा, आपको भी एक एक commodity के बारे में अंडरस्टैंडिंग होगी और हर commodity का प्राइस मूवमेंट के रीजंस बहुत यूनिक है। तो मैं आपको ओवरऑल अभी बता देता हूं आज, बट हर commodity डिजर्व करता है एक यूनिक डिस्कशन जो अपने करेंगे, ठीक है।
hmm
चार्ट आपको याद है trading view, राइट।
yes.
तो मैंने क्या किया, मैंने एक वॉच लिस्ट बना लिया commodity बोल के।
Hmm
अब इसके अंदर में मैं commodity के प्राइसेस को डालना चालू कर रहा हूँ, ठीक है।
okay
सबसे पहला commodity मैं गोल्ड को ले रहा हूं अगर, तो मैं यहाँ पर गोल्ड सर्च करता हूँ।
hmm
तो अब देखो यहाँ क्या आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है gold, gold TVC, which is a which is a basically a broker, international broker है, uh, उसका प्राइस है which is gold spot price.
TVC okay
ये भी गोल्ड स्पॉट प्राइस है। ये बैरिक गोल्ड कॉर्पोरेशन एक कंपनी है जिसका नाम है बैरिक गोल्ड। ये गोल्ड फ्यूचर्स है जो कि mcx में ट्रेड होता है।
So spot price.
सो <clears throat> जैसे इक्विटी के अंदर में स्पॉट और फ्यूचर्स होता है, सिमिलरली commodities के अंदर में भी स्पॉट प्राइस तो होता ही है।
अच्छा।
दिस इज प्राइस अगेन कि आज किसी को अगर गोल्ड में ट्रेड करना है, डील करना है, तो इस प्राइस पे डील होगा।
Okay.
And this is an international price, जो कि इंटरनेशनल मार्केट एक ओपन मार्केट है।
हम्म।
स्पॉट मार्केट commodity के अंदर में कोई एक पर्टिकुलर मार्केट नहीं होता है। जैसे एनएससी में स्पॉट मार्केट है, एक मार्केट, कैश मार्केट सेगमेंट, आपको लेना देना है तो वहीं से आप कर सकते हो, या बीएसई के अंदर में।
हम्म हम्म। राइट। हम्म हम्म
जब आप स्पॉट मार्केट की बात करते हो तो इतना बड़ा मार्केट है कि कोई मार्केट नहीं है उसमें। तो मैं आपके साथ डील कर रहा हूँ, बैंक एक दूसरे के साथ डील कर रहे हैं, गोल्ड बायर, बड़े बड़े बल्क बायर जो है वो बैंक से डील कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये अपने आप में मार्केट चलता है, इसको कोई मार्केट प्लेस नहीं चाहिए, ठीक है।
ओके।
This is a reference price. तो गोल्ड <clears throat> स्पॉट मार्केट को मैं यहां पर ऐड कर रहा हूं, और gold futures market, futures means जो कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड हो रहा है।
राइट।
तो <clears throat> क्योंकि गोल्ड एक ग्लोबल commodity है, तो इंडिया में जो गोल्ड ट्रेड होगा और जो ग्लोबली गोल्ड ट्रेड हो रहा है, दोनों में रिलेशनशिप होगा।
हम्म
ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया का गोल्ड प्राइस अपना ही चाल चल रहा है और इंटरनेशनल गोल्ड प्राइस अपना चाल चल रहा है, ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म Okay.
Finally they should go in tandem because gold is gold.
hmm हम्म
India में भी गोल्ड वही गोल्ड है और यूएस के अंदर भी गोल्ड वही गोल्ड है, correct.
हम्म right.
So what I will do is, gold spot मैंने ऐड कर दिया, गोल्ड फ्यूचर्स जो कि यूएस का जो एक एक्सचेंज है, तो सबसे बड़ा एक्सचेंज है वो है COMEX.
हम्म
Okay, COMEX is US का सबसे बड़ा एक्सचेंज, जो कि गोल्ड का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, जो कि न्यूयॉर्क में सिचुएटेड है।
ओके.
इसका फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट को मैं अभी एक बार ऐड कर रहा हूं, ठीक है।
Okay.
और गोल्ड फ्यूचर्स mcx का, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है, उसका फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट को मैं एक बार ऐड कर रहा हूं।
So there was something called mini futures as well.
या या सो ये एक साइज है इस कॉन्ट्रैक्ट का, और मिनी फ्यूचर हो गए जो छोटा साइज के कॉन्ट्रैक्ट है।
Okay.
commodity के अंदर में ये फ़ायदा मिलता है ग्लोबली कि ज़रूरी नहीं है कि एक ही साइज़ का commodity कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। जैसे यहाँ पर निफ्टी है तो निफ्टी एक ही साइज़ का है, उसी में आपको ट्रेड करना होगा।
Okay.
पहले निफ्टी मिनी हुआ करता था, बट वो रेगुलेटर ने उसको हटा दिया। लेकिन commodity के अंदर में अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट साइज के कॉन्ट्रैक्ट्स है। जैसे mcx का मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे, <clears throat> जब आप प्रोडक्ट्स में जाओगे तो देखिए क्या नजर आएगा आपको, gold, gold mini, guinea, petal.
Hmm.
Gold बड़ा है, मिनी उससे छोटा है, गिनी उससे छोटा है, गिनी, गिनी बोलते हैं ना अपने, गिनी, छोटा सा होता है ना गिनी, गोल्ड का गिनी, और पेटल, पेटल एकदम पतला सा छोटा सा होता है।
राइट. हम्म ओके.
तो अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट साइज जिनका अपना अलग अलग डिलीवरी डायनेमिक्स भी है। तो अगर आप गोल्ड मिनी में कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड कर रहे हैं तो फाइनली डिलीवरी आपको गोल्ड मिनी में लेना होगा, गोल्ड गिनी में कर रहे हैं तो आपको गिनी में देना पड़ेगा, राइट।
हम्म
सो एक बार अपने गोल्ड मेन पे ही रहते हैं, क्योंकि trading आप हमेशा गोल्ड मेन में करेंगे बिकॉज सबसे ज़्यादा एक्टिविटी उसी में रहेगी। लेकिन अगर आपका रिस्क एपेटाइट कम है, बिकॉज गोल्ड मेन का वैल्यू होगा बहुत हाई, तो हो सकता है आपका रिस्क एपेटाइट कम हो, तो हो सकता है कि आप चाहेंगे कि मैं एक बार मिनी में चालू करूं जिसका वैल्यू होता है कम, ठीक है।
हम्म हम्म ओके ओके।
तो ये गोल्ड के प्राइसेस है, ये स्पॉट प्राइस है। तो गोल्ड का अगर अपने वीकली ट्रेंड देखें एक, तो ये वीकली चार्ट है गोल्ड का स्पॉट का, तो आपको क्या नजर आ रहा है, गोल्ड अभी एक डाउन ट्रेंड में है, करेक्ट
सो मुझे कैंडल स्टिक मैं अभी तक इतना कंफर्टेबल नहीं
करेक्ट करेक्ट। अपने कैंडल स्टिक पे भी एक सेशन करेंगे बाद में, तो अभी लाइन में आ जाते हैं।
ओके सर.
तो ये एक बार इसको मैं हटा देता हूँ। अच्छा, ये देख के क्या लग रहा है आपको कि गोल्ड एक वीकली डाउन ट्रेंड में है और हो सकता है कि यहाँ पर वो एक, लास्ट टाइम मैंने बताया था ना कि एक डिमांड जोन कि पॉसिबली ये सपोर्ट कहाँ ले सकता है, तो हो सकता है यहाँ पर एक वो सपोर्ट ले ले।
Hmm राइट.
ये डॉलर टर्म्स में है, ठीक है।
Okay.
और ये है फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट जो कि कॉमेक्स में ट्रेड हो रहा है।
Hmm
देखो स्पॉट 1715 है और फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट है 1713, तो स्पॉट और फ्यूचर मोरलेस एक साथ ही चलता है।
hmm ओके.
और ये है गोल्ड mcx में जो ट्रेड हो रहा है, जो है चवालीस हजार सात सौ पैंसठ, forty four seven sixty five is the price which is been traded in MCX. अब आप बोलोगे सर ये 1713 है and this is forty four seven fifty five, why
So because um, ज़्यादा ट्रेड हो रहे हैं, the volume is high.
no? So this is in dollar terms, 1714 dollar per ounce, and this is in rupee per, this price is based on 10 grams.
Okay. Okay. So एक और क्वेश्चन था रिगार्डिंग द वॉल्यूम.
Hmm. Hmm. Hmm.
सो जैसे उसमें तो एक अ, जो जनरली कंपनीज होते हैं उसमें तो they have a fixed amount of volume जो उन लोग फ्री फ्लोट में डालते Fixed amount of shares.
Fixed amount of shares. Yeah, free float shares.
तो इसमें भी ऐसा कुछ?
नहीं,
ओके।
इसलिए लॉ ऑफ इकोनॉमिक्स यहाँ ज़्यादा वर्क करती है।
ओके।
गोल्ड में कोई लिमिट नहीं है ना, कोई कितना भी ट्रेड कर सकता है।
हम्म हम्म हम्म
इंडिया में एक्सचेंजेस ने ओपन इंटरेस्ट का एक लिमिट कर रखा है, बट वो बहुत बड़ा लिमिट है।
Okay.
बट स्टॉक में हमेशा लिमिट है कि इतना ही आप ट्रेड कर सकते हैं बिकॉज़ स्टॉक ही इतना है।
राइट.
और डेरिवेटिव में भी स्टॉक में गवर्नमेंट ने, इंडियन रेगुलेटर ने एक लिमिट कर रखा है कि इतना ही पोजीशन इतने शेयर के अगेंस्ट आप अलाउ करेंगे।
हम्म। ओके.
बट कमोडिटी में कोई लिमिट नहीं, इसलिए law of economics better work करता है वहाँ पे।
Okay. ठीक।
गुड क्वेश्चन बट सो ये गोल्ड डॉलर टर्म्स में है पर आउंस और ये गोल्ड है रुपी टर्म्स में पर टेन ग्राम।
हम्म। ओके।
ठीक है, तो ये कन्वर्जन होता है।
हम्म।
तो डॉलर को हम अगर रुपी में कन्वर्ट करेंगे तो रुपी रेट चाहिए हमको, करेक्ट।
हाँ।
इसका मतलब क्या मैं बोल सकता हूं कि बाहर अगर गोल्ड गिरेगा तो जरूरी नहीं है कि इंडिया में गोल्ड गिरेगा, हो सकता है रुपी का इंपैक्ट के कारण वो फॉल नजर ना आए, बिकॉज रुपी भी तो अपने आप ही ट्रेड कर रहा है।
हम्म। हम्म। राइट।
तो मुझे रुपी भी देखना पड़ेगा। तो यहाँ एक काम करते हैं, यूएसडी आईएनआर ऐड कर लेते हैं, यूएसडी आईएनआर, यूएसडी आईएनआर अपने एक ऐड कर लेते हैं यहाँ पे।
हम्म।
तो ये चल रहा है रुपी 72 72 अभी।
सो वो क्वांडा क्या?
ये सब ब्रोकर्स हैं ग्लोबली। क्या है ना कि ये सब स्पॉट ट्रेडिंग जो होता है ग्लोबली, वो अलग-अलग ब्रोकर खुद लॉन्च कर सकते हैं।
हम्म।
वहाँ स्पॉट ट्रेडिंग इतना रेगुलेटेड नहीं है।
ओके।
तो there are there are small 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 brokers who launch CFDs, which is basically a forward contract, ऐसा मान लो आप, ठीक है।
हम्म हम्म।
Just trying to keep it very simple, that's why I am not discussing this in detail. But India के अंदर में इसका स्पॉट ट्रेडिंग इतना एक्टिवली नहीं होता है, तो लोग जनरली फ्यूचर्स में ही ट्रेड करते हैं, जो कि एक प्रॉक्सी है स्पॉट ट्रेडिंग का।
हम्म। ओके।
तो जब आप गोल्ड ट्रेड कर रहे हो तो आपको क्या-क्या देखना है? आपको गोल्ड का इंटरनेशनल प्राइस देखना है, आपको रुपी का मूवमेंट देखना है, बिकॉज इंडिया में अगर आप गोल्ड ट्रेड कर रहे हो mcx के अंदर में, तो फिर उसका इम्पैक्ट में रुपी का भी इम्पैक्ट आएगा, because that conversion factor has to be seen.
हम्म।
और इंटरनेशनल गोल्ड जब आप ट्रेड कर रहे हो तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि गोल्ड को इन्फ्लुएंस करता है, वो है डॉलर।
राइट।
क्योंकि इंटरनेशनली गोल्ड जो है वो डॉलर टर्म्स में है, तो अगर डॉलर वीक होगा या स्ट्रांग होगा तो उसका इम्पैक्ट गोल्ड प्राइस पे आएगा, राइट।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
तो जब आप कमोडिटीज ट्रेड करते हैं ना, तो आपको कुछ बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स को भी ट्रैक करना बहुत जरूरी है, ठीक है।
ओके।
अब डॉलर को हम कैसे ट्रैक करते हैं? डॉलर, डॉलर क्या है?
करेंसी।
करेंसी है। अगर मैं बोलूं कि डॉलर स्ट्रांग हो रहा है तो आपके जहन में क्या आएगा?
हम्म। दैट उसका प्राइस और आगे जा रहा है,
प्राइस, क्या प्राइस?
मतलब USD against INR.
Against INR.
Right.
So the question to be in your mind is, sir dollar strong हो रहा है vis-a-vis what?
क्या आप आईएनआर के अगेंस्ट बोल रहे हैं स्ट्रांग हो रहा है, या यूरो के अगेंस्ट बोल रहे हैं, या सिंगापुर डॉलर के अगेंस्ट बोल रहे हैं? बिकॉज़ डॉलर स्टैंड अलोन तो मायने नहीं है कुछ उसका, राइट?
Right right
तो क्योंकि हम लोग को आदत लगी हुई ना कि अरे डॉलर वीक हो रहा है, अरे भाई डॉलर वीक हो रहा है विज़ यूएनआर आईएनआर वीक हो रहा है। जो यूरोप में बैठा है वो डॉलर वीक हो रहा है मतलब यूरो के अगेंस्ट सोच रहा होगा, कोई यूके में बैठा होगा तो जीबीपी के अगेंस्ट सोच रहा होगा। तो जब हमको डॉलर ट्रैक करना है तो हम अगेंस्ट आईएनआर ट्रैक करेंगे, वो तो हम करेंगे ही, बट हमको ग्लोबल डॉलर का मूवमेंट को ट्रैक करना है तो हम कैसे करें?
राइट.
उसके लिए कॉन्सेप्ट है dollar index.
Okay.
Dollar index अगर आप सर्च करोगे डॉलर इंडेक्स तो यूएस डॉलर करेंसी इंडेक्स, इसका कोड है DXY।
Okay. Okay.
ये सब यूनिवर्सल कोड्स है, पूरा दुनिया इन सब कोड्स को फॉलो करता है। तो अगर आप इसको ऐड कर लोगे तो ये हो गया dollar index which is around 91 right now.
Okay, so ये 91
ये एक इंडेक्स है which is composition of multiple currencies. जैसे निफ्टी एक इंडेक्स है, is a composition of how many stocks?
Around 50
50 stocks. Sensex is an index which is a composition of 30 stocks.
30.
Similarly, dollar index is an index which is comprised of certain currencies. What are the currencies? एक बार सर्च करते हैं, कंपोनेंट्स ऑफ डॉलर इंडेक्स। ये डॉलर इंडेक्स जो है ये स्पॉट मार्केट में एक इंडेक्स बना हुआ है। जैसे ये देखो यहाँ दिखा हुआ है कि यूरो जो है 58% है, जेपीवाई 13% है, जीबीपी 12% है। ये जो जितने भी डेवलप्ड नेशन के करेंसीज है इनको कंबाइन करके एक इंडेक्स बनाया हुआ है डॉलर इंडेक्स, जो कि सिंबलाइज करता है कि डॉलर में क्या चल रहा है। और वो इंडेक्स का अभी आज के रेट में प्राइस चल रहा है 91। ये इंडेक्स भी ट्रेड होता है एक एक्सचेंज के अंदर में, जिसको हम नहीं एक्सेस कर सकते because as Indian we are not allowed to trade global markets.
ओके, Okay,
ठीक है। तो जब आप किसी भी ग्लोबल कमोडिटीज का ट्रैकिंग का बात कर रहे हैं तो आपको कुछ ग्लोबल इंस्ट्रूमेंट्स को भी ट्रैक करना पड़ेगा, बिकॉज वो इंस्ट्रूमेंट्स उस कमोडिटी को इन्फ्लुएंस करते हैं और क्यूमुलेटिवली आपका आईएनआर भी उस पर्टिकुलर कमोडिटी से इन्फ्लुएंस होके फाइनली आपका इंडिया का प्राइस आता है। गोल्ड के केस में क्लासिक है कि गोल्ड 1713 डॉलर वहां पर है, जो कि डॉलर के कारण भी है।
okay,
अगर डॉलर वीक होगा तो गोल्ड स्ट्रांग होगा, गोल्ड स्ट्रांग होगा तो डॉलर वीक होगा। ये एक रिलेशनशिप है जो कि सालों साल से चलता आया है। और आईएनआर अगर स्ट्रांग होगा तो इंडियन रुपी टर्म्स में गोल्ड नीचे जाएगा।
ओके,
तो सिंपल मैथ समझो, Gold in dollar terms multiplied by rupee is equal to gold in INR terms.
हम्म।
अगर डॉलर टर्म्स में गोल्ड ऊपर गया और आईएनआर वहीं खड़ा रह गया तो इंडियन टर्म्स में गोल्ड का क्या होगा, दाम बढ़ेगा।
हम्म।
अगर डॉलर टर्म्स में गोल्ड ऊपर गया, इंडियन टर्म्स में आईएनआर स्ट्रांग हुआ, मतलब डॉलर वीक हुआ, तो ये नीचे चला जाएगा, तो फाइनली रुपी टर्म्स में हो सकता है गोल्ड वहीं का वहीं खड़ा रह जाए।
हम्म।
तो ये फैक्टर को ओवरऑल होलिस्टिकली समझना जरूरी है if you want to take a view on Indian gold. Okay.
Okay.